नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि क्या चीन अभी और हमले कर सकता है भारत पर आने वाले समय में। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि 9 और 10 दिसंबर को आपने न्यूज़ सुनी होगी कि अरुणाचल प्रदेश में चीन के सैनिक और भारत के सैनिक आमने-सामने आ गए थे और उनके बीच में झड़प भी हुई थी। यहाँ पर कहा गया कि भारतीय सैनिकों को कोई भी गंभीर चोट नहीं आई है। वहाँ पर काफ़ी सारी न्यूज़ ट्विटर के ऊपर ऐसी वायरल भी हो रही थी कि चीन के सैनिकों को मारा गया है, उनको खदेड़ा गया है, मार-मार कर भगाया गया है। इवन आप अगर आर्मी चीफ की बात भी सुने तो वो ये भी बोलते हैं कि हर साल ऐसा होता है कि चीन के सैनिक जो हैं वो आते हैं, झड़प होती है और वो अपना सामान छोड़कर भाग जाते हैं कि उनको भगा दिया जाता है। ऐसी न्यूज़ भी हमने जो अभी हाल ही में इंटरव्यू दिया गया था आर्मी चीफ के द्वारा, हमने भी ऐसी चीज़ें सुनी भी हैं। खैर, इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में आप लोगों को बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में क्या हुआ, अरुणाचल प्रदेश में एक तवांग सेक्टर है, यांग्त्से नदी, ध्यान रखना तवांग सेक्टर जो है अभी मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा, वहां पर यांग्त्से नदी के किनारे जो है भारत और चीन के सैनिकों के बीच में झड़प भी हो गई। अब ये बहुत सारे मीडिया ऑब्वियसली इसको हर कोई कवर तो करेगा ही करेगा। और 2020 के बाद अगर आप देखें ना, गलवान घाटी की जो घटना हुई थी जहां पर भारतीय सैनिक जो है वो शहीद हुए थे, उसके बाद ये पहली घटना है कि जहां पर भारतीय सैनिक और चीन के जो सैनिक है वो आमने सामने आए और ये घटना हुई है। अब दोनों पक्ष अपने दावे की जो सीमा है कि भाई भारत ने कह रखा है कि हमारा क्षेत्र है, उधर चीन ने कह रखा है कि ये हमारा क्षेत्र है, उन्होंने अपने अपने क्षेत्र बोल रखे हैं, तो वहां पर वो गश्त लगाते थे। 2006 तक ये सब चीज़ें चल रही थी, लेकिन उसके बाद चीन जो है, देखिए अब चीन की अगर प्रवृत्ति जाने तो वो धीरे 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 अंदर सरकता है, ये थोड़ा थोड़ा इंच बाय इंच अंदर आने की कोशिश करता है, प्रोवोक करने की कोशिश करते हैं। तो ये उसने इसी हरकत के अकॉर्डिंग है। अब इसके पीछे रीज़न क्या है, ये सब कर क्यों रहा है, इतना इंपॉर्टेंट क्यों है अरुणाचल प्रदेश, इसको हम कवर करने वाले हैं बहुत अच्छे से। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को वो एरिया दिखा देता हूँ। तो ये हो गया आपके सामने भूटान, जहाँ पर एक डोकलाम एरिया, तो आप यहाँ देखिए वो जहाँ पर 75 दिन तक आमने सामने रहे थे चीन के सैनिक और भारत के सैनिक। यहाँ पर ये भारत हो गया, ये हो गया आपके सामने अरुणाचल प्रदेश। और यहाँ पर ये आप ये एरिया देख रहे हैं ना, ये वाला जो एरिया है ना, ये है तवांग सेक्टर, जहाँ पर 9 दिसंबर को दोनों सैनिक, दोनों सेनाओं के बीच में हमें झड़प देखने को मिली है। खैर, अब एक वीडियो जो है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, मैं आप लोगों को वो एक मिनट करके मैं आपको वो वीडियो दिखा देता हूँ, एक मिनट।
ओके, तो यहाँ पर सिद्धांत सिब्बल जी हैं, इन्होंने कहा कि ये जो फेस ऑफ हुआ था और इसके बाद जो वीडियो आ रही है वो एक पुरानी वीडियो को पोस्ट किया जा रहा है। यहाँ पर एनडीटीवी जो है इन्होंने भी इस खबर की पुष्टि की कि जो टेंशन हुई है 2021 की जो वीडियो है उसको दिखाया जा रहा है कि भाई भारत के सैनिकों ने चीन की सेना को पीट पीट कर भगा दिया। लेकिन कभी की भी पूछ कभी की भी ये वीडियो यहाँ पर एक मोराल जो है वो बूस्ट अप होता है भारत के जवानों का, साथ ही साथ भारतीय जनता का भी, कि हाँ कि भी भारत के जो सैनिक हैं वो अपने एरिया में चीनी सैनिकों को आने नहीं दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं इसके थोड़े बैकग्राउंड के बारे में, भाई ये सब चीज़ें हो क्या रही हैं। देखिए, भारत के भारतीय सेना के अनुसार Tawang sector line of actual control के साथ कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम तवांग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस कर रहे हैं। देखिए, एलएसी तीन हिस्सों में डिवाइड की हुई है। पश्चिम में लद्दाख होगी, मध्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड आ जाते हैं, सिक्किम और पूर्वी अरुणाचल प्रदेश के क्षेत्र विभाजित आ जाते हैं। अभी मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा। यह घटना जो वो उत्तराखंड की पहाड़ियों में ओली में क्या था, भारत और अमेरिका के बीच में एक संयुक्त अभ्यास हो रहा था, सैन्य अभ्यास हो रहा था, ऑपरेशन युद्धाभ्यास। अब इसके ऊपर ऑलरेडी चीन ने अपनी आपत्ति जता दी थी कि देखो अगर आपने ये सब चीज़ें की तो यहाँ पर एलएसी के एलएसी के नज़दीक अगर आपने ये सब चीज़ें की तो अंजाम सही नहीं होगा। ये चीन ने पहले बोल दिया था। अब मैं ये नहीं कहूँगा कि उसने बोल दिया था हमें रोक लेना चाहिए, नहीं भाई, हमारा अपना देश है, हम कहीं पर भी सेना अभ्यास कर सकते हैं। तो चीन ने ऐसा, मैं बता रहा हूँ कि उन्होंने ऐसी न्यूज़ दी थी। अब उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे सीमा का समझौता का उल्लंघन हो सकता है, ये चीन ने कहा था कि दावा करेंगे। अब उन्नीस सौ तिरानवे का क्या समझौता है, मैं आपको एक मैप के अकॉर्डिंग समझाता हूँ। देखिए, ये तीन सेक्टर के अंदर अंदर जो है वो डिवाइडेड है। तीन आप देखेंगे तो ये हो गया आपके सामने वेस्टर्न, ये सेंटर हो गया, ये ईस्टर्न एरिया हो गया। तो यहाँ पर आपको झड़प देखने को मिली है। 1993 के में आधिकारिक तौर पर एलएसी को बॉर्डर मानने पर राजी हुए थे दोनों देश। एक्चुअल में तो मैकमोहन है, लेकिन अब वो मान नहीं रहे हैं। तो हम उन्नीस सौ तिरानवे के एक जो एलएसी आ गई थी, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, तो उसके अकॉर्डिंग जो है हम सीमा मान रहे हैं। तो चीन ने कहा है कि ये 1993 की जो आप हमने जो एलएसी मानी थी उसका आप उल्लंघन करेंगे अगर आपने युद्धाभ्यास उत्तराखंड के अंदर ओली के अंदर किया तो। खैर, भारतीय और चीनी दृष्टिकोण के अकॉर्डिंग अरुणाचल प्रदेश कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एक हम स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस देखते हैं इसका। देखिए, अरुणाचल प्रदेश जिसे 1972 तक नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के रूप में जाना जाता था, लार्जेस्ट सबसे बड़ा पूर्वोत्तर राज्य है वो, जो उत्तर और उत्तर पश्चिम में किससे कनेक्टेड है, तिब्बत में। अभी मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा। पश्चिम में किससे है, भूटान से।
और पूर्व में किससे, म्यांमार के साथ ये अपनी इंटरनेशनल जो है वो सीमा जो है साझा करता है। यह राज्य पूर्वोत्तर के लिए एक सुरक्षा कवच की तरह है। हालांकि चीन अरुणाचल प्रदेश को एक दक्षिण तिब्बत का हिस्सा मानते हैं। अब दक्षिण तिब्बत का हिस्सा क्यों मानता है, उसके पीछे वो कुछ रीजन भी देता है। देखिए, चीन ने कब्जा कर लिया तिब्बत के ऊपर। अब तिब्बत के ऊपर जैसे ही कब्जा किया वो तो चीन कहता है कि तिब्बत तो अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ था, इसलिए अरुणाचल प्रदेश भी हमारा हिस्सा है, तो ये अपना दावा करता है। अब ऐसा क्यों है, वो अपने कुछ पुराने जो इतिहास है उनको खंगाल कर बोलता है कि यहाँ पर देखिए कुछ कुछ लोग आए हुए थे जिन्होंने मठ की स्थापना की थी, तो इसलिए जो अरुणाचल प्रदेश है वो तिब्बत का है, और तिब्बत का है तो हमने तिब्बत पे कब्जा कर सकता है, तो इसलिए वो चीन का है। तो ये चीन का कहना है। अभी मैं आपको वो फैक्ट भी दिखाने वाला हूँ। इसके अलावा चीन पूरे राज्य पर दावा कर सकता है क्योंकि कुछ मुख्य हित देखिए तवांग जिले में जो अरुणाचल, अरुणाचल के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थित, यह भूटान और तिब्बत की सीमा से लगा हुआ है। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर ये हो गया चीन, ये तिब्बत है, पहले चीन तो था ही नहीं, चीन ने कब्जा कर लिया, ये तिब्बत हो गया। अब तिब्बत के साथ यहाँ पर कनेक्ट कर रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे ये रहा तवांग, ये रहा तवांग, किसके साथ लगा हुआ है, भूटान के साथ लगा हुआ है। अब यहाँ देखेंगे तो यहाँ म्यांमार है, ऊपर की तरफ चीन आ जाता है। तो कितना ज़्यादा एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन जो है ये अरुणाचल प्रदेश देता है। अब इसके ऊपर क्यों कब्जा करना चाहता है ये भी मैं डिस्कस कर देता हूँ कि अरुणाचल प्रदेश के ऊपर क्यों डिस्कस, अरुणाचल प्रदेश के जो तवांग क्षेत्र है वो इसके लिए कितना महत्वपूर्ण है। भूटान से संबंधित जो रीज़न है, भूटान फैक्टर, वो एक बार हम देखते हैं। देखिए अरुणाचल का बीजिंग के नियंत्रण में आने का मतलब ये हुआ कि भूटान के जो पश्चिम और पूर्वी दोनों सीमाओं पर चीन जो है वो पड़ोसी हो जाएगा। अभी जैसे मैंने आप मैप में दिखाया ना, अगर उसने कब्जा कर लिया तो आप देखिए कितना एरिया जो है भूटान के साथ यहाँ पर मिल जाए। ऊपर की तरफ तो है ही, चीन तो आया हुआ है, इधर भी आ जाएगा, यहाँ पर भी चीन। अगर ये एरिया चीन के अंडर में आ जाता है तो क्या है, भूटान के पश्चिमी हिस्से में चीन के रणनीतिक बिंदुओं को जोड़ने वाली मोटर वाहन योग्य सड़कों का तो ऑलरेडी वो निर्माण जो है वो शुरू कर चुका है। एक यहाँ पर वाटर पावर भी आती है। देखिए पूर्वोत्तर क्षेत्र में भारत की जलपूर्ति कहाँ से होती है, चीन के द्वारा, चीन से जो नदी बहकर आती है ऑब्वियसली वहां से हो रही है, तो चीन का कंट्रोल है वहां पर। उसने काफ़ी सारे वो भी वहाँ पे डैम बना दिए हैं क्षेत्र में। अब उस डैम का क्या फ़ायदा उठाता है, जब मर्जी से वो पानी ज़्यादा छोड़ देता है, कभी कम छोड़ देता है, जिससे वहाँ पर बाढ़ और सूखे की जो एक प्रॉब्लम है वो क्रिएट हो रही है। एक सांगपो नदी है जो तिब्बत से निकलती है, भारत के अंदर आती है, ब्रह्मपुत्र की नदी कहलाती है और अरुणाचल प्रदेश में उसे सियांग कहलाती है। अब 2000 में क्या हुआ था, तिब्बत में एक बाँध टूट गया था। बाँध टूट के कारण बाढ़ आई थी। बाढ़ आने के कारण पूर्वोत्तर भारत में इतना ज़्यादा कहर बरपा था कि 30 लोगों की जान चली गई और 100 लोग इसमें लापता हो गए थे। तो इस तरीके से कंट्रोल कर रहा है, उसके पास एक वाटर पावर भी वहां पर निकल के आती है।
अब दूसरा यहाँ पर एक चीज़ जो सामने निकल कर आई, इंडिया टुडे की एक न्यूज़ है जिन्होंने बताया कि जो अरुणाचल प्रदेश में तवांग क्षेत्र में ये सब चीज़ें की गई है, एक्चुअल में चीन ध्यान आकर्षित जो है वो दूसरी तरफ करना चाहता है भारत का, क्योंकि वो यहाँ पर भूटान के नज़दीक नियर जो वो जहाँ पर डोकलाम इशू हुआ था वहाँ पर कंस्ट्रक्शन वो शुरू कर चुका है। ये ऐसी न्यूज़ उन्होंने निकाल के दी इंडिया टुडे ने कि यहाँ पर देखिए कंस्ट्रक्शन शुरू कर चुका है चीन, यहाँ से वो ध्यान हटाना चाहता था, इसलिए उसने अरुणाचल प्रदेश के तवांग क्षेत्र में ये सब चीज़ें करनी शुरू की थी। अब तो अब दूसरा एरिया के भी और क्या इंटरेस्ट लेना चाह रहा है चीन तवांग क्षेत्र के अंदर, एक ये चीन का क्या मानना है कि ये रणनीतिक इंपॉर्टेंस मतलब कि स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है। देखिए तवांग में चीन की रुचि कुछ रीजन से है, क्योंकि ये भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में रणनीतिक प्रवेश प्रदान करता है। तवांग तिब्बत और ब्रह्मपुत्र घाटी के बीच एक गलियारे के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक तो ये रणनीतिक होगी। अब यहाँ पर एक तवांग मठ भी है। देखिए तवांग जो भूटान की सीमा से भी जुड़ा हुआ है, तिब्बती बौद्ध धर्म के दुनिया के सबसे बड़े मठ गलदन नग नमगे ल्हात्से की मेजबानी भी करते हैं और यह ल्हासा में सबसे बड़ा पोताला महल भी है। पांचवें दलाई लामा के सम्मान में उन सोलह सौ अस्सी इक्यासी में मेराग लाद्रो गयामात्सो द्वारा इस मठ की स्थापना की गई थी। अब यहाँ पर ये सब चीज़ें की गई तो चीन का यह दावा है कि इस मठ का ये जो मठ बनाया गया था तो ऑब्वियसली दलाई लामा के द्वारा बनाया गया था, तो दलाई लामा के द्वारा बनाया गया था तो ये कहता है कि ये जो मठ बनाया गया इस बात का प्रमाण है कि यह जिला कभी जो तिब्बत का था। चीन अरुणाचल पर अपने इस दावे का समर्थन में तवांग मठ और तिब्बत में ल्हासा मठ के बीच ऐतिहासिक संबंधों का हवाला देता है और कहता है कि ये तिब्बत का एरिया था इसलिए हमें ये एरिया वापस चाहिए। ये हो गया चीन का जो आप, अपने आप को बता रहा है कि ये जो है वो तिब्बत का और इसलिए चीन को ये चाहिए। दूसरा कल्चर कनेक्शन और चीन की जो चिंताएं यहाँ पर हमारे सामने आती हैं। देखिए तवांग जो है वो तिब्बत बौद्ध धर्म का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। ऊपरी अरुणाचल प्रदेश के आप क्षेत्र में देखते हैं तो कुछ जनजातियां ऐसी हैं जिनका तिब्बत के लोगों का जो कल्चर है वो बहुत ज़्यादा सेम है या वही है। वो एक मोनपा जनजाति जो है वो तिब्बत बौद्ध धर्म, तिब्बती बौद्ध धर्म का वो पालन करती है और तिब्बत में ऐसी जो जनजाति है वो पाई भी जाती हैं। कुछ विशेषज्ञों के अनुसार चीन को इस बात का भी डर है कि अरुणाचल में इन जातियों के समूह की उपस्थिति कभी ना कभी बीजिंग के खिलाफ एक लोकतंत्र समर्थक में मतलब एक क्रांतिकारी आंदोलन के सामने भी आ सकती है कि वो तिब्बती आंदोलन को जन्म दे सकती है कि भाई तिब्बत अब आज़ाद करवाना है। राजनीतिक महत्व यह है कि जब दलाई लामा उन्नीस सौ उनसठ में चीन के जो हमला कर दिया था, चीन इनको पकड़ना चाह रहे थे, तब निकल कर आए थे यहाँ से, तो चीन के दमन काल के दौरान तिब्बत से बच निकले निकल कर जब आए थे वो तवांग के रास्ते से भारत में प्रवेश किया था और कुछ समय वो तवांग मठ में भी रहे थे। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर हमारे सामने निकल कर आती हैं कि तवांग क्षेत्र कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चीन के लिए। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए आगे की राह तो ये है कि दोनों देश भले ही आमने सामने आ गए हैं, लेकिन दोनों देश जो हैं अभी कई काफ़ी सारे कयास लगा रहे हैं कि युद्ध हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि आपने देखा होगा कि 3 साल से इकोनॉमी का कितना ज़्यादा बुरा हाल चल रहा है। पहले चीन की वजह से कोरोना आ गया, फिर रूस ने हमला कर दिया यूक्रेन के ऊपर, जिससे काफ़ी ज़्यादा जो देश हैं या पूरी दुनिया जो है वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित है। अब अगर इस बीच भारत और चीन के बीच में आपको युद्ध भी देखते हैं तो देखिए इससे कितना ज़्यादा नुकसान होगा। भारत जो एक मार्केट है, एक आप चीन को देखते हैं जो मैन्युफैक्चरिंग हब है, दोनों देश कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूरी दुनिया के लिए। अगर यहाँ पर देखिए दोनों ही देशों में अगर युद्ध हुआ तो देखिए कुछ भी नहीं बचने वाला है, भले ही और दूसरे देश ना आए लेकिन बचने वाला कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये कितनी ज़्यादा अपनी धाक रखते हैं, आप समझिए इस चीज़ को। अब क्या कर सकते हैं? देखिए कर यही सकते हैं कि दोनों देश आपस में बैठे, आमने सामने आए, वार्तालाप करें और अपने जो भी मसले हैं उनको वो बातचीत से वो सुलझाएं। ये सब चीज़ें तभी सॉल्व हो सकती हैं। और जैसे जैसे वो चीज़ें लागू की गई थी, प्रोटोकॉल थे, उनका वो पालन करें, शांति बनाए रखें। ये सब कहने वाली बातें हैं कि होंगी, वो तो चीन के ऊपर है, क्योंकि हर बार चीन की यही रणनीति रहती है कि वो अंदर घुसने की वो कोशिश करता ही करता है। इसके ऊपर अमेरिका ने भी अपना बयान दिया कि वो भारत के साथ है, अगर चीन कोई भी आक्रमण करता है तो वो भारत का ही साथ देगा। जबकि अगर आप रूस की बात करते हैं तो रूस ने ऐसा कोई बयान नहीं दिया, तो काफ़ी ज़्यादा एक दुखदाई बात है। खैर, उम्मीद करता हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आया होगा। तवांग क्षेत्र की जो इंपॉर्टेंस है वो आप लोगों को समझ में आई होगी कि वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो ज़्यादा पसंद आ गए हैं तो लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को। बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.